नमस्कार प्रिय विद्यार्थियों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो ये वीडियो दोस्तों ITI electronics mechanic second year के छात्रों के लिए होने वाली है, जिसमें कि हम निमी असाइनमेंट को सॉल्व करने वाले हैं। तो जो यहाँ पे निमी के पीडीएफ में एमसीक्यू में देखने को मिलते हैं वो सभी हम सॉल्व करेंगे। इसी प्रकार से आपको डेली शाम सात बजे एक क्लासेस देखने को मिलेगी, जिसमें कि हम एमसीक्यू डिस्कस करने वाले हैं। एमसीक्यू के साथ साथ हम कुछ इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट भी समझेंगे, क्योंकि इस बार आप ये मान के मत चलिए कि बिल्कुल ही निमी के ही क्वेश्चन से एग्जाम में आएगा। आप सभी से और भी इसके कॉन्सेप्ट से रिलेटेड भी पूछा जा सकता है। तो कॉन्सेप्ट समझना ज़्यादा ज़रूरी है। आपको याद भी करना है निमी के क्वेश्चन और साथ ही साथ आपको कॉन्सेप्ट भी समझना है। तो अगर आप भी Electronics Mechanic ट्रेड के छात्र हैं तो आगे इस वीडियो को, इस क्लास को अटेंड कर सकते हैं, ताकि आप सभी की ITI exam 2024 की तैयारी और अच्छे से हो सके। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हैं दोस्तों चैनल पे तो आप इसी प्रकार के अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए, तो पहला क्वेश्चन यहाँ पे है कि डीएसओ का पूरा नाम बताइए। तो आप में से सभी लोग लगभग डीएसओ का पूरा नाम जानते होंगे, अगर नहीं जानते तो आपको बता दें तो डीएसओ का पूरा नाम होता है वो होता है डिजिटल स्टोरेज ऑसिलोस्कोप। तो आप सभी को ये याद रखना है। इसी प्रकार से दोस्तों आपसे सीआरओ का पूरा नाम भी पूछा जा सकता है, तो सीआरओ का आपको पूरा नाम याद रखना है कैथोड रे ऑसिलोस्कोप। तो डीएसओ का दोस्तों डिजिटल स्टोरेज ऑसिलोस्कोप। अब इसके नाम से ही दोस्तों थोड़ा बहुत समझते हैं, क्योंकि यहीं से एक तो क्वेश्चन बन सकते हैं। तो डीएसओ दोस्तों करता क्या है हमारा कि इनपुट डेटा को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करता है और फिर उसको स्टोर करता है। तो डिजिटल स्टोरेज मतलब कि डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करके, डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करके सिग्नल को स्टोर करता है। और ऑसिलोस्कोप मतलब कि हमें वेव फॉर्म को फिर दिखाता है। तो इनपुट सिग्नल को लेगा, डिजिटल में कन्वर्ट करेगा, फिर इसको स्टोर करेगा और फाइनली हमारी वेव फॉर्म हमें देखने को मिल जाएगी। तो दो क्वेश्चन तो आपके यहीं से बन गए। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा गया है कि जो आईसी 8038 होती है उसके पिन नंबर दो से कौन सी वेवफॉर्म देखने को मिलती है। What type of waveform is available at pin number two of function generator IC 8038। तो पिन नंबर दो पे कौन सी वेवफॉर्म देखने को मिलती है? ऑप्शन यहाँ पे दिए हुए हैं, साइन वेव मिलती है, स्क्वायर वेव मिलती है, ट्रायंगुलर वेव होती है या फिर मॉड्यूलेटेड वेव होती है। तो देखिए सबसे पहले हम जान लेते हैं 8038 आईसी के पिन कॉन्फ़िगरेशन के बारे में कि हमें कौन-कौन सी बेसिकली पिन पे कौन-कौन से आउटपुट देखने को मिलता है।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दोस्तों, सबसे पहले पिन नंबर अगर आप दो को देखेंगे तो इस आईसी की पिन नंबर दो पे हमें साइन वेव देखने को मिलती है, और पिन नंबर तीन की बात करें तो तीन पे हमें ट्राइंगल वेव देखने को मिलती है। इसी प्रकार जब आप पिन नंबर नाइन को देखते हैं तो नाइन पे हमें स्क्वायर वेव देखने को मिलती है। तो ये सीक्वेंस आपको याद रखना है, दो तीन याद रखेंगे तो साइन और ट्राइंगल, और फिर लास्ट में जो लंबा वाला है नाइन नंबर है, नाइन पिन पे स्क्वायर वेव देखने को मिलेगी। तो वही इसमें पूछा गया है कि दो नंबर पे कौन सी पिन देखने को मिल रही है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दो नंबर पे कौन सी मिल रही है, साइन वेव। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे एक सर्किट दिया गया है और पूछा गया है कि इस सर्किट का नाम क्या है। तो आप सभी सर्किट को ध्यान से देखेंगे, यहाँ पे दोस्तों ट्रिपल फाइव टाइमर आईसी का यूज किया गया है। अब हम ऑप्शन पर नजर डालेंगे तो यहाँ पे दिया गया है astable multivibrator, bistable multivibrator, RC coupled amplifier है, या फिर ये मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर है। तो अब इनमें से क्या है ये हमें पता लगाना है। अब देखिए अगर सर्किट में टाइमर आईसी ट्रिपल फाइव है तो ये दोस्तों आरसी कपल्ड एम्पलीफायर तो बिल्कुल भी नहीं होगा। अब हमारे बचे तीन सर्किट जिसमें कि आस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर है, बाईस्टेबल है और मोनोस्टेबल है, यानी एक मल्टीवाइब्रेटर सर्किट है। तो जी हाँ दोस्तों, मल्टीवाइब्रेटर सर्किट को हम टाइमर आईसी ट्रिपल फाइव का यूज करके बना सकते हैं और वही हमसे यहाँ पे पूछा गया है। अब ये फाइंड करने का दोस्तों एक छोटा सा ट्रिक है, अगर आप सर्किट को ध्यान से देखें तो सबसे पहले यहाँ पे एक रजिस्टर कनेक्टेड है, यहाँ पे भी एक रजिस्टर कनेक्टेड है और साथ ही में एक कैपेसिटर कनेक्टेड है, और यहाँ पे कोई भी स्विच कनेक्टेड नहीं है। यदि ऐसा कोई सर्किट आपको देखने को मिले जिसमें कोई भी स्विच ना हो और टाइमर आईसी हो, इस तरीके से बना हो, तो वो दोस्तों होता है हमारा astable multi vibrator, option A. और जो आस्टेबल मल्टी वाइब्रेटर होता है वो स्क्वायर वेव फॉर्म को जनरेट करने के लिए काम में लिया जाता है। अब देखिए मल्टी वाइब्रेटर दोस्तों स्क्वायर वेव फॉर्म को ही जनरेट करते हैं जनरली। अब वो अलग अलग होते हैं, मोनोस्टेबल, बाईस्टेबल। इसके बारे में आप डिटेल से पढ़ेंगे जब आपको समझ आएगा। इसके बाद दोस्तों अगर मान लीजिए सर्किट में एक स्विच आपको देखने को मिलता है तो एक स्विच यानी मोनो, तो वो होता है हमारा मोनोस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर। यदि दो स्विच लगी हुई हैं तो वो होगा हमारा बाईस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर। तो इस तरीके से आप सर्किट को पहचान सकते हैं, उसका पता लगा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे पूछा गया है कि कौन सा फंक्शन है डीएसओ पर जो कि एक स्टेबल वेव फॉर्म को डिस्प्ले करता है। Which function makes a stable waveform displayed on the DSO screen. Option हमारे दिए गए हैं, ऑटो सेट फंक्शन है, ट्रिगरिंग फंक्शन है, सेविंग अ सेटअप फंक्शन है, या फिर रिकॉलिंग अ सेटअप फंक्शन है।
तो सबसे पहले हम बात करते हैं सेविंग अ सेटअप फंक्शन की। अब देखिए सेविंग अ सेटअप फंक्शन का डीएसओ में यूज क्या होता है। मान लीजिए आपने कोई भी सेटिंग डीएसओ में अभी करंटली करी, जब आप उस सेटिंग पर डीएसओ को सेटअप करते हैं तो उस टाइम पे हम सेविंग अ सेटअप फंक्शन को एक्टिवेट करते हैं। इसके बाद बात करें रिकॉलिंग अ सेटअप फंक्शन की। अब मान लीजिए अभी आप कोई सेटअप पे काम कर रहे हैं डीएसओ में और उसके पहले कोई सेटअप था सेव, तो यदि हमें डीएसओ को उस सेटअप पे वापस डालना है तो उस टाइम हम यूज करते हैं रिकॉलिंग अ सेटअप फंक्शन की। इसके बाद बात करें ट्रिगरिंग की, तो ट्रिगरिंग बेसिकली सिग्नल वेवफॉर्म को जनरेट करने के लिए, वेवफॉर्म को डिस्प्ले करने के लिए हम ट्रिगरिंग का यूज़ करते हैं। इसी से ही हमारा जनरली डीएसओ काम करता है बेसिकली। इसके बाद बचा कौन सा ऑप्शन है, तो ऑटो सेट फंक्शन। तो ऑटो सेट फंक्शन के द्वारा ही दोस्तों हम डीएसओ पे एक स्टेबल वेवफॉर्म को जनरेट करते हैं। बाकी सेविंग का सेटअप एंड रिकॉलिंग का सेटअप इनके बारे में मैंने आपको समझा ही दिया है, तो एक दो क्वेश्चन तो आपके यहीं से बन जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, which acquisition mode is used by the DSO to sample the highest and lowest value of the input signal. यहाँ पे दोस्तों एक्विजिशन मोड यानी जब हम डीएसओ में डेटा को एनालॉग से डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करते हैं तो उस टाइम क्या होता है, उस टाइम हम सैम्पलिंग लेते हैं। तो सैम्पलिंग में वो कौन सी बेसिकली एक्विजिशन मोड है जिसमें कि हम हाईएस्ट एंड लोएस्ट लेवल को मतलब कि सैंपल करते हैं सिग्नल के। तो वही यहाँ पे हमारे ऑप्शन दिए गए हैं, ऑटो मोड है, सैंपल मोड है, या फिर एवरेज मोड है, या फिर पीक डिटेक्ट मोड है। तो इसका ऑप्शन होगा दोस्तों option D, peak detect mode. तो पीक डिटेक्ट मोड में ही दोस्तों हम सिग्नल के हाईएस्ट एंड लोएस्ट लेवल की सैंपलिंग करते हैं। तो ऑप्शन डी इसका आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे पूछा गया है कि डीएसओ में सैंपलिंग का पर्पस क्या है, what is the purpose of sampling and DSO operation. तो सैंपलिंग का जनरली यूज क्या होता है। तो जब कभी भी दोस्तों हम अपने एनालॉग सिग्नल को हम अपने डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं तो उस टाइम हम क्या करते हैं, सैंपलिंग का यूज करते हैं। यहाँ पे बेसिकली तीन स्टेप होते हैं, पहला होता है सैंपलिंग, दूसरा होता है क्वांटाइजेशन और तीसरा होता है एनकोडिंग। इन तीन स्टेप को फॉलो करने के बाद हमारा जो डेटा है वो डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट हो जाता है। तो वही यहाँ पे पूछा गया है। यहाँ पे पहला ऑप्शन दिया गया है कंट्रोल टाइम बेस्ड सिग्नल, तो जी नहीं, टाइम बेस्ड सिग्नल को कंट्रोल करने के लिए नहीं की जाती है sampling. Convert analogue signal to digital signal, तो जी हाँ, एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करने के लिए हम सैम्पलिंग का यूज करते हैं। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट होगा। Digital to signal to analogue signal, तो जी नहीं, डिजिटल से एनालॉग में नहीं किया जाता है और ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा गया है कि डीएसओ का जो समग्र संचालन है या फिर सब कुछ जो काम है, ऑपरेशन होता है, वो किस डिवाइस के द्वारा कंट्रोल किए जाते हैं। How the overall operation of DSO is control. तो माइक्रो प्रोसेसर का यूज करके किए जाते हैं, आईसी एंड ट्रांजिस्टर का यूज करके किए जाते हैं, या फिर यूजिंग डिस्क्रीट कंपोनेंट का यूज करके किए जाते हैं, या फिर डायोड या फिर ट्रांजिस्टर का यूज करके किए जाते हैं। तो ये क्वेश्चन भी दोस्तों अक्सर पूछा जाता है डीएसओ से रिलेटेड, तो आप सभी को याद रखना है। आप सभी लोगों ने जब कभी भी आप डीएसओ के बारे में पढ़ते हैं तो वहाँ पे एक कंट्रोल यूनिट होती है। तो कंट्रोल यूनिट में बेसिकली वहाँ पे माइक्रो प्रोसेसर होते हैं और माइक्रो प्रोसेसर के द्वारा ही हम डीएसओ के ओवरऑल ऑपरेशन को कंट्रोल करते हैं। तो ऑप्शन ए इसका करेक्ट होगा, यूजिंग माइक्रो प्रोसेसर। तो आप सभी को ये याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है which function perform by the sample hold circuit along with ADC and digital storage oscilloscope. तो यहाँ पे बेसिकली दो सर्किट के बारे में दिया गया है कि एक तो है हमारा सैंपल एंड होल्ड सर्किट, तो पहला हो गया हमारा सैंपल एंड होल्ड सर्किट। अब इसके साथ साथ दूसरा हो गया हमारा एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर यानी एडीसी। तो इन दोनों सर्किट्स को मिला के जो काम किया जाता है वो क्या काम होता है। तो जैसा कि अभी दोस्तों हमने जाना, एडीसी तो हम समझते हैं एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर यानी एनालॉग को डिजिटल में कन्वर्ट करेगा, और सैंपल एंड होल्ड यानी सैंपलिंग होगी, यानी यहाँ से जब सैंपलिंग लेते हैं तो किसके लिए लेते हैं, जब हम सिग्नल एनालॉग से डिजिटल यानी डिस्क्रीट फॉर्म में कन्वर्ट करना हो। तो इतना तो हम समझिए कि एनालॉग से डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करना है। अब हम ऑप्शन पर नजर डालें तो पहला ऑप्शन दिया गया स्टोरेज। तो स्टोर तो हमें करना नहीं होता डेटा, स्टोरेज के टाइम तो मेमोरी को हम काम में लेते हैं, तो ये आपको याद रखना है, यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है। स्टोरेज के लिए हम किसको काम में लेंगे, मेमोरी को। डेटा डिस्प्ले, तो डेटा डिस्प्ले तो हम डिस्प्ले पर करते हैं, डिस्प्ले पर ही वेव फॉर्म आती है। इसके बाद अपलोड टू कंप्यूटर, तो ये भी नहीं है और ऑप्शन बी भी हमारा नहीं होगा, तो बचा क्या, डेटा एक्विजिशन, तो ऑप्शन सी। हिंदी में आंकड़ा अधिग्रहण यहाँ पे लिखा हुआ है, तो आप देख लीजिए। Sample and hold circuit plus analogue to digital converter, दोनों सर्किट को मिला के हम डेटा एक्विजिशन करते हैं। अब देखिए, अगर ये आप सभी नहीं समझ आ रहा है तो आप इसका एक बार ब्लॉक डायग्राम समझ लीजिएगा, लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, जिस पे क्लिक करके आप उसको डिटेल से समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में एक आईसी दी गई है जिसकी की पिन डायग्राम अभी हमने समझा था, और वहां पे पूछा गया कि जो 8038 आईसी है ये कौन सा सर्किट है बेसिकली। तो यहाँ पे देख सकते हैं पल्स जनरेटर ऑप्शन दिए गए हैं, साइन वेव जनरेटर है, स्क्वायर वेव जनरेटर है या फिर फंक्शन जनरेटर है। तो बेसिकली दोस्तों जो आईसी 8038 होती है उससे हम साइन वेव जनरेट कर सकते हैं, ट्राइंगल वेव जनरेट कर सकते हैं और स्क्वायर वेव जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 2 नंबर पिन पे हमें साइन वेव का आउटपुट मिलता है, 3 नंबर पे हमें ट्राइंगल वेव देखने को मिलती है और 9 नंबर पे हमें स्क्वायर वेव, मतलब कि सभी वेव फॉर्म हमें देखने को यहाँ पे मिल रही हैं। तो जो सभी वेव फॉर्म को जनरेट करे तो उसको हम क्या बोलते हैं, फंक्शन जनरेटर, यानी ऑप्शन डी।
नेक्स्ट क्वेश्चन तो दोस्तों बहुत ही सिंपल है, वही का वही क्वेश्चन आ गया है, जस्ट इसमें आईसी का नाम इन्होंने हटा दिया गया है और पूछा है कि कौन सी आईसी यहाँ पे यूज करेंगे। तो अभी हमने देखा था ए आस्टेबल मल्टीवाइब्रेटर का सर्किट था, तो हम सभी जानते हैं इसमें कौन सी आईसी यूज करते हैं, टाइमर आईसी को हम काम में लेते हैं, टाइमर आईसी ट्रिपल फाइव। तो ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। तो इस तरीके से भी आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, तो आप सभी इसको ध्यान से समझिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में फिर से पूछा गया है कि जो आईसी 8038 होती है फंक्शन जनरेटर आईसी, उसकी पिन नंबर तीन पे कौन सी वेव फॉर्म में देखने को मिलती है, sine wave, square wave, triangle wave या फिर मॉड्यूलेटेड वेव। तो हम सभी जानते हैं जो दो नंबर पिन होती है उस पर कौन सी वेव फॉर्म देखने को मिलती है हमें, साइन वेव। और जो तीन नंबर वेव फॉर्म होती है उस पर कौन सी वेव फॉर्म में देखने को मिलती है हमें, ट्राइंगल वेव दे, देखने को मिलती है। और जो नौ नंबर पिन होती है उस पर हमें क्या देखने को मिलती है, हमें स्क्वायर वेव देखने को मिलती है। तो यहाँ पे तीन नंबर का पूछा गया है, तो तीन नंबर पे कौन सी मिल रही है हमें, ट्राइंगल वेव, यानी ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा गया है what is the advantage of digital storage oscilloscope. DSO का फायदा क्या है अगर हम सीआरओ से कंपेयर करें, या फिर वैसे इसका एडवांटेज क्या है, तो ये हमसे पूछा गया है। तो जो डीएसओ का दोस्तों सबसे बड़ा एडवांटेज होता है, जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही जब इसका फुल फॉर्म बताया था, पूरा नाम बताया था, तभी आपको समझाया था, जैसा कि इसका नाम है डिजिटल स्टोरेज, तो स्टोर कर रहा है, तो सिग्नल को स्टोर कर रहा है। और स्टोरेज डिवाइस जो दोस्तों आज के टाइम पे होते हैं वो सभी डिजिटल फॉर्म में डेटा को स्टोर करते हैं, तो स्टोर करना ही इसका सबसे बड़ा एडवांटेज है। क्या सीआरओ में हमारा डेटा स्टोर होता था? नहीं होता था, लेकिन डीएसओ में हमारा डेटा स्टोर किया जाता है। स्टोर करने का फ़ायदा ये है कि हम उसको कभी भी देख सकते हैं। उसको अगर एक बार सेव हो गया, स्टोर कर लिया डेटा को, तो एक हफ्ते बाद, दो हफ्ते बाद, चार महीने बाद, जब चाहें जब हम उसको देख सकते हैं और उसमें कुछ ना कुछ हम एडिट भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑप्शन सी यहाँ पे दिया गया है, store digital data for later viewing. Next question में पूछा गया है डीएसओ का कौन सा पार्ट है जो कि स्टोर करता है, मतलब कि प्रोसेस डेटा को, इनपुट सिग्नल के प्रोसेस डेटा को स्टोर करता है। देखिए स्टोर करने की बात आ गई, हिंदी में भी आप इसको पढ़ सकते हैं। डीएसओ का कौन सा हिस्सा इनपुट सिग्नल वोल्टेज के संसाधित डेटा को संग्रहित करता है। तो ऑप्शन दिए गए हैं memory, screen display, analogue to digital converter या फिर डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर। तो हम सभी जानते हैं जो डीएसओ में स्टोर करने का पार्ट होता है, डीएसओ क्या किसी भी डिवाइस में जो डेटा को स्टोर करती है डिवाइस, वो क्या होती है हमारी मेमोरी, यानी ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है कि ये कौन सी वेव फॉर्म है, तो ऑप्शन हमारे दिए गए हैं डीसी वेव फॉर्म है, पल्स वेव फॉर्म है, रिंगिंग वेव फॉर्म है या फिर सॉटूथ वेव फॉर्म है। तो डीसी वेव फॉर्म कैसी होती है, हम सभी जानते हैं डीसी वेव फॉर्म एकदम सीधी होती है, स्ट्रेट। पल्स वेव फॉर्म कैसी होती है, तो हम सभी जानते हैं पल्स वेव फॉर्म कुछ इस प्रकार से होती है। इसके बाद सॉटूथ वेव फॉर्म कैसी होती है, तो सॉटूथ वेव फॉर्म कुछ इस तरीके से होती है।
यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से सॉटूथ वेवफॉर्म होती है। तो डीसी वेवफॉर्म भी नहीं है हमारी, पल्स भी नहीं है, सॉट, सॉटूथ भी नहीं है, तो बची कौन सी, रिंगिंग वेवफॉर्म। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ रिंगिंग पैटर्न में है ऐसे ऐसे, तो ऑप्शन सी रिंगिंग वेवफॉर्म। तो नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है how the digital equipment works with the input voltage samples. तो इनपुट वोल्टेज सैंपल्स के साथ जो डिजिटल इक्विपमेंट होते हैं वो कैसे काम करते हैं। तो देखिए सैंपल्स के बारे में पूछा गया और अभी हमने समझा था सैंपलिंग हम क्यों करते हैं, जब कभी भी हमें डेटा को एनालॉग से डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करना हो। अब बेसिकली डिजिटल फॉर्म क्या होती है, डिजिटल फॉर्म आप सभी लोगों ने बाइनरी के बारे में सुना होगा, जीरो और वन। तो जितने भी दोस्तों डिजिटल डिवाइसेस या डिजिटल इक्विपमेंट होते हैं, चाहे आपका माइक्रो प्रोसेसर हो, माइक्रो कंट्रोलर हो, चाहे आपका फ़ोन हो, कोई भी डिवाइस हो, बेसिकली जो डिजिटल डिवाइस है वो सभी दोस्तों बाइनरी पर काम करते हैं। ठीक है, किस पे काम करते हैं, बाइनरी पर, यानी जीरो और वन पे काम करते हैं। तो वही यहाँ पे पूछा गया जो डिजिटल इक्विपमेंट है वो किस पे काम करते हैं, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा, convert it to binary number, binary number में कन्वर्ट करके। बेसिकली इनपुट सिग्नल सैंपल यहाँ पे बोला गया इनपुट वोल्टेज सैंपल। तो सैंपलिंग में क्या करते हैं, हम एनालॉग सिग्नल को डिजिटल सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं, और डिजिटल सिग्नल यानी बाइनरी में उसको बेसिकली जीरो वन के फॉर्म में उसको कन्वर्ट कर रहे हैं, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन में दोस्तों पूछा गया है which circuit is use in DSO to convert the input sample voltage into digital information. यहाँ पे तो अब डायरेक्टली पूछा गया है कि जो इनपुट सैंपल वोल्टेज होता है उसको डिजिटल इंफॉर्मेशन में कौन सा सर्किट यहाँ पे कन्वर्ट करता है। तो ऑप्शन दिए गए यहाँ पे, क्या रेक्टिफायर कन्वर्ट करता है, तो जी नहीं, रेक्टिफायर तो हमारा एसी पावर को डीसी में कन्वर्ट करता है। क्या इन्वर्टर करता है, तो जी नहीं, इन्वर्टर भी नहीं करता है, इन्वर्टर तो डीसी टू एसी कन्वर्ट करता है। क्या डिजिटल टू एनालॉग कन्वर्टर करता है, तो जी नहीं, क्योंकि यहाँ पे इन्फॉर्मेशन तो डिजिटल में कन्वर्ट हो रही, तो ये भी नहीं होगा। तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा, एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर। देखिए मैंने आपको अभी एक सर्किट बताया जिसमें कि एस एन एच यानी sample and hold circuit plus क्या था हमारा एडीसी, तो एडीसी यानी एनालॉग टू डिजिटल कन्वर्टर है। ये दोनों क्या काम कर रहे थे, डेटा एक्विजिशन का। तो वही यहाँ पे पूछा गया है इनपुट वोल्टेज मतलब कि इनपुट सैंपल वोल्टेज, तो S S N H circuit से जो भी जाएगा सिग्नल वो सैंपल रहेगा, मतलब कि इनपुट सैंपल वोल्टेज, उसके बाद एडीसी में जाएगा जो कि डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों पिन नंबर 8038 के बारे में पूछा गया है। इसमें 9 नंबर पे कौन सी हमें वेवफॉर्म देखने को मिलती है, तो ये अभी हम सभी लोग समझ गए हैं, 9 नंबर पे स्क्वायर वेव हमें देखने को मिलती है। नेक्स्ट क्वेश्चन में ये पैकेजिंग के टाइप के बारे में पूछा गया है कि S M D I C की कौन सी पैकेजिंग है, तो ऑप्शन दिए गए हैं P G A pack, P G यानी pin grid array, T S O P pack, thin small outline package, flat pack या फिर क्वाड फ्लैट पैक। तो अगर आप आईसी को ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे कुछ पिन टाइप के निकले हुए हैं और ऑप्शन ए भी इससे कुछ मिलता जुलता लग रहा है, पीजीए यानी पिन ग्रिड एरे। तो इसका ऑप्शन दोस्तों ये करेक्ट होगा, ये पीजीए टाइप की पैकेजिंग है एसएमडी आईसी, तो इसमें पिन निकले हुए हैं, pin grid array. Next question यहाँ पे पूछा गया है, what is the acceptable resistance value limit for the ESD wrist strap. ESD wrist strap के लिए स्वीकार्य प्रतिरोध मूल्य सीमा क्या है, कितनी एक्सेप्टेबल रेजिस्टेंस की वैल्यू है जो कि हम ईएसडी रिस्ट स्ट्रैप के लिए रखते हैं। या फिर आपसे डायरेक्टली ये भी पूछ सकता है कि ईएसडी रिस्ट स्ट्रैप के लिए कितना रेजिस्टेंस बेसिकली होता है, उसमें कितना रेजिस्टेंस की जरूरत होती है, या फिर ऐसे करके भी आपसे क्वेश्चन पूछा सकता है। तो ये आप सभी को याद रखना है, इसका ऑप्शन होगा ऑप्शन सी वन मेगा ओम। तो ये दोस्तों थ्योरेटिकली क्वेश्चन है, जब आप इसको पढ़ते हैं डिटेल से इस टॉपिक को तो तब आपको समझ में आता है। तो इस वीडियो में दोस्तों हम इतना ही रखते हैं। इसी प्रकार से हम 20 से 25 क्वेश्चन डेली कवर करेंगे। टोटल निमी के जो दोस्तों क्वेश्चन है वो लगभग 600 के आसपास हैं, जो कि हम इसी तरीके से डेली कवर करेंगे तो एक महीने के अंदर ही इसको कवर कर लेंगे। इसके साथ साथ मैं आपको कुछ और एमसीक्यू भी कराऊंगा जो कि आपके सिलेबस से ही रहेंगे, लेकिन वो निमी के नहीं रहेंगे। कुछ प्रीवियस ईयर पेपर भी डिस्कस करेंगे हम, कुछ और एमसीक्यू भी डिस्कस करेंगे। बाकी आप कमेंट जरूर कीजिएगा अगर आपको कहीं कन्फ्यूजन हो या फिर आपके कोई डाउट हो। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा अगर अभी तक नहीं किए हो, और शेयर भी कर दो जल्दी से जल्दी ताकि आपके दोस्त लोग भी इसको देख सकें। और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं फिर किसी वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।